ILR spouse visa वालों को कब APPLY करना होता है वो आज हम लोग बात करेंगे इस बारे में कि जब वो लोग आए हैं पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश, जैसे भी आप लोग आए हैं एज अ नहीं पड़ती, नो फीस उसमें, ठीक है। फिंगरप्रिंट्स और एनएचएस फीस उसमें नो फीस। आपको इसमें ये फ़ायदा होता है कि आपको इसमें एनएचएस फीस की नहीं देनी पड़ती, जस्ट आपको। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आई हूँ जिनको ILR के बारे में आज हम बात करेंगे कि how to apply for ILR, यानी कि indefinite Leave To Remain. इसको कैसे APPLY करते हैं, उसके लिए क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर होते हैं, कॉस्ट क्या होती है, टेस्ट क्या कौन सा इसके लिए ज़रूरी होता है। यूके 2023 के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है जी, कि ILR indefinite leave to remain को हम लोग कैसे APPLY करें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चले जी स्टार्ट करते हैं वीडियो को अपनी। सबसे पहले जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हम लोग आज बात कर रहे हैं ILR के बारे में। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ पहले पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल का बटन दबाना ना भूलिएगा, ताकि आप लोगों को मेरी UK visa, UK vlog, cooking vlog, hair and skin की व्लॉग्स जो भी मैं अपलोड करती हूँ, डेली रूटीन वटएवर, ठीक है, वो सब कुछ आपको मेरी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलती रहें। और जी हम लोग बात कर रहे थे ILR के बारे में। ILR बेसिकली होता है जी indefinite Leave To Remain, जिसे हम कहते हैं ना कि पक्का वीज़ा, वो होता है ILR, indefinite leave to remain. सबसे पहले स्पाउस वीज़ा वालों की बात गौर से सुन लें। जैसा कि स्पाउस वीज़ा वाले जो होते हैं बेसिकली ILR उनको चाहिए होता है, इनफैक्ट सबको ही ILR चाहिए होता है, ठीक है। तो ILR का बेसिकली मकसद स्पाउस वीज़ा वालों के लिए ये होता है कि उनके लिए डॉक्यूमेंट्स वगैरह, कॉस्ट, फीस सबके लिए जो है ना सेम ही होती है। तो ILR स्पाउस वीज़ा वालों को तब APPLY करना होता है, जैसे कि अब बात गौर से सुनिएगा, ILR स्पाउस वीज़ा वालों के लिए तब ज़रूरी होता है कि जब वो लोग आए हैं पाकिस्तान से, इंडिया से, बांग्लादेश, जैसे भी आप लोग आए हैं एज अ स्पाउस वीज़ा, ठीक है, तो आप लोगों को ढाई साल का वीज़ा मिलता है, ठीक है। आप लोगों ने ढाई साल यूके में गुजार ली, अपनी एक्सटेंशन APPLY कर ली a2 और बी वन टेस्ट के साथ जैसे भी दे के, ठीक है। ढाई साल का मज़ीद वीज़ा आपको लगा है, ठीक है। आपको टोटल यानी कि पाँच साल का जो है ना वो रूट होता है। समटाइम्स कुछ लोगों का दस साल का भी रूट होता है, तो अपने अपने टाइम पीरियड पे डिपेंड कर रहा होता है, ठीक है। फाइव ईयर्स हैं या टेन ईयर्स हैं। अगर आप लोगों का फाइव ईयर्स का है तो आपको ढाई साल का दोबारा वीज़ा मिलेगा, ठीक है, फर्स्ट एक्सटेंशन के बाद। जैसे आप सबको पता है कि आजकल एक्सटेंशन चल रही हैं, सबकी ढाई साल कंप्लीट हो चुके हैं, सब बहुत से लोगों के, जिस तरह मेरे ढाई साल कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। इसी तरह ढाई साल का मज़ीद हमें और वीज़ा लगेगा, तो तब जाके हम जो हैं आफ्टर ढाई साल और यानी टू एंड हाफ ईयर का वेट और करेंगे। जैसे ही हमारी ढाई साल इसके बाद पूरे हो जाएंगे, टोटल फाइव ईयर्स हो जाएंगे आपको यूके में आए हुए, यानी आपको दो दो दफ़ा वीज़ा लग जाएगा आपका ढाई ढाई साल का करके, फिर जाके आप पाँच साल के रूट पे अगर आप लोग हैं तो आप लोग जो है ILR तब APPLY करेंगे, ठीक है, स्पाउस वीज़ा के लिए। अगर दस साल का है तो इसी तरह उनका ढाई ढाई साल का वीज़ा लगता रहेगा और फिर जाके कहीं सातवें आठवें साल पे जो है ना फिर आफ्टर सेवन टू एट ईयर के बाद फिर आपको इसका जो है वो दोबारा से ढाई साल ढाई ढाई साल के वीज़े लगवा के ILR तब वो लोग APPLY करेंगे टेन ईयर वाले रूट के, ठीक है। तो फाइव ईयर वाले रूट ही ज़्यादातर होता है, वो हम लोग अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से जो है ना वो दस साल पे अपने आप को खुद ही डाल देते होते हैं, वरना फाइव साल का ही जो है ना वो रूट होता है सबका, ठीक है। समझ आ गई। ये स्पाउस वीज़ा वालों के लिए ढाई साल का वीज़ा लगने के बाद पाँच साल के रूट पे जो है उनको वेट करना है, फिर आ जाके हम जो है वो indefinite Leave To Remain करते हैं, जिसे हम लोग पक्का वीज़ा कहते हैं, जिसे हम British passport के लिए APPLY करते हैं। बेसिकली ये British passport के लिए ही APPLY किया जाता है। इसके लिए दो टेस्ट रिक्वायर होते हैं, वो मैं अब आपको डिटेल में बताती हूँ कि डॉक्यूमेंट्स, कॉस्ट और टेस्ट जो है वो क्या होते हैं और क्यों हमें ये करना होता है, ठीक है। तो चलें जी, पहले डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट्स इसके लिए क्या रिक्वायर्ड है। डॉक्यूमेंट्स बेसिकली इसके लिए जैसा कि आप लोगों को नज़र आ रहा है, हर वीज़ा के लिए यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम डॉक्यूमेंट्स ही रिक्वायर्ड होंगे। अगर आपको जैसे एक्सटेंशन के लिए आपने APPLY किया है, सेम वैसे ही आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं इसके लिए भी वही सेम ऑलमोस्ट होंगे, ठीक है। बाकी वो रूल और रेगुलेशन जो है वो हर साल जो है वो चेंज होते रहते हैं, तो इस वजह से आप लोग उस पर अपना गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए होते हैं, लेकिन ऑलमोस्ट सेम वही डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जैसा कि पासपोर्ट वैलिड होना चाहिए आपका छः मंथ का पहले, ठीक है। आपका बीआरपी कार्ड यूज़ होगा, आईडी कार्ड यूज़ होगा, उनकी फ़ोटो कॉपीज़ और वट जो भी होगा, ठीक है। आईडी कार्ड यानी कि आपका जो pakistani आपकी नेशनैलिटी है अभी स्टिल you know, तो वो आपका यूज़ होगा, या बांग्लादेश या इंडिया या कहीं से भी आप लोग हैं तो वो आपका आईडी कार्ड जो वहाँ के आप नेशनल होल्डर होते हैं वो आपका कार्ड होगा, ठीक है। अच्छा, फिर जी चिल्ड्रन के पासपोर्ट होंगे और उनका बर्थ सर्टिफिकेट शो करवाना होगा आपको, लैंड रजिस्ट्री करवानी होगी अपनी शो, अगर आप लोग रेंट पे रह रहे हैं सेम वही बात, ठीक है। तो रेंट की आपको लैंड रजिस्ट्री उसकी शो करवानी पड़ेगी। अगर आप लोग किसी के साथ रह रहे हैं तो वो बंदा आपकी शो करवाएगा, ठीक है, कि ये लोग मेरे साथ रह रहे हैं। और फिर सेम वही बात, पासपोर्ट साइज़ की दो कॉपी आपकी लगेंगी और एक पिक जो है, सॉरी पासपोर्ट साइज़ की दो पिक्स आपकी लगेंगी और एक पिक जो है वो स्पॉन्सर जो आपको, मतलब आपका अगर हस्बैंड ने आपको स्पॉन्सर किया तो उसकी लगेगी, और अगर आपके वाइफ ने स्पॉन्सर किया तो आप उसकी लगेगी वन पिक, ठीक है। यानी कि स्पॉन्सर की वन पिक लगेगी पासपोर्ट साइज़ की विद वाइट बैकग्राउंड, ठीक है, और आपकी दो लगेंगी, ठीक हो गया। और अगर पासपोर्ट आपके हस्बैंड का या वाइफ का वैलिड नहीं है सिक्स मंथ का, तो उसको जो है ना रीन्यू करवा लें सारे एक्सपायरी पासपोर्ट भी और वैलिड पासपोर्ट उसका भी लगेगा, ठीक है।
तो ये सेम प्रोसेस जो है, सेम डॉक्यूमेंट्स आपके स्पॉन्सर के साथ भी सेम ही लगेंगे, बस पिक्चर जो है उसकी एक लगती है। अच्छा, वोट कार्ड जो है आपके पास, अगर आपके पास आपके पास जो है वो वोट कार्ड भी होगा, ठीक है, वोट कार्ड भी लगेगा, बिल्स लगेंगे, कौंसिल टैक्स होगा, सिक्स डॉक्टर्स लेटर्स जो हैं वो ऑलमोस्ट आपने संभाल के रखने हैं as a proof of address, ठीक है जी। एम्प्लॉयर लेटर आप जहाँ पे काम कर रहे हैं, ठीक है, और बैंक स्टेटमेंट लगेंगी छः महीने की। अगर वो आप लोग सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपकी बारह महीने की आपको शो करानी पड़ेगी। वेजेस वेजेस लगेंगी, पे स्लिप्स लगेंगी छः छः महीने की, ठीक है जी। और सेम अगर आप लोग सेल्फ एम्प्लॉयड हैं तो आपकी पे स्लिप जो है वो बारह महीने की लगेंगी, ठीक है। और कॉन्ट्रैक्ट लेटर, अगर आप कॉन्ट्रैक्ट पे जॉब कर रहे हैं तो आपको कॉन्ट्रैक्ट लेटर शो करवाना पड़ेगा। अगर आप एम्प्लॉई मतलब पक्की वाली जॉब जिसे कहते हैं वो है तो आपको अपना एम्प्लॉय लेटर शो कराना पड़ेगा। अगर आप लोग दोनों जॉब कर रहे हैं, मियाँ बीवी, ठीक है, हस्बैंड वाइफ बोथ, ठीक है, दोनों जॉब कर रहे हैं तो आपको दोनों की वेजेस जो है वो अठारह हज़ार छः सौ शो करवानी पड़ेगी इकट्ठी, ठीक है, पे स्लिप्स की, ठीक हो गया। जैसा कि ये मैंने यहाँ पे आपको मेंशन किया, पे स्लिप्स अठारह हज़ार छः सौ सिक्स मंथ्स की दोनों की इकट्ठी हो जाएगी। अगर वो एक बंदा जॉब कर रहा है, आपकी हस्बैंड आपके हस्बैंड कर रहे हैं, आपकी वाइफ एक ही बंदा कर रहा है, तो उसको फिर भी सिंगल पर्सन को भी अठारह हज़ार छः सौ पाउंड ही शो करवानी पड़ती है। अगर दोनों मिल के कर रहे हैं तो दोनों की अठारह हज़ार छः सौ इनफ है। फिर जी मैरिज सर्टिफिकेट जो है वो विद इंग्लिश ट्रांसलेशन होगा, तभी आपका जो है ना वो पासपोर्ट के लिए आप ILR अपना indefinite Leave To Remain कर सकते हैं, ठीक हो गया। अब जो है ना बात करते हैं, इसमें आपका टेस्ट जो है ना वो दो टेस्ट होते हैं, पास करने चाहिए आपको। बी वन का सर्टिफिकेट लगेगा और life in the UK test का सर्टिफिकेट लगेगा पास के साथ, ठीक है, बोथ पास होने चाहिए। तो ये थे जी सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स जो आपको रिक्वायर होंगे ILR के साथ के लिए, ठीक है जी। और अब बात करते हैं कि इसकी कॉस्ट के बारे में, इधर आ जाते हैं। अब बात करते हैं कि इसकी कॉस्ट कॉस्ट बेसिकली ये देखें, जैसे आप लोगों को नज़र आ रही है, आप लोग गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, ऊपर नीचे जो है ना वो हो जाती होती है। ILR की जो कॉस्ट है वो बेसिकली दो हज़ार चार सौ पाउंड है और तकरीबन दो हज़ार चार सौ चार पाउंड, ठीक है। और डिपेंड करता है आपके वीज़े पे, आपकी टाइमिंग पे, ईच पर्सन की, जिस जिसकी आ, मतलब आप लोग अप्लाई करेंगे उसकी ईच पर्सन जो है ना दो हज़ार चार सौ पाउंड और दो हज़ार चार सौ चार पाउंड जो है वो उसकी कॉस्ट है। ILR indefinite leave to remain की कॉस्ट ये है। प्लस सोलिसिटर फ़ीस भी होगी और उसमें सोलिसिटर फ़ीस जो है ना वो हर एरिया की डिफरेंट होती है, हर बंदे की डिफरेंट होती है, फाइव हंड्रेड से एट हंड्रेड पाउंड तक, ठीक है। और फिर जो है ना इसमें जो आपको बेनिफिट है कि आपकी जो इसमें फिंगरप्रिंट्स और एन एच एस फ़ीस है वो ज़ीरो होती है, वो आपको पे नहीं करनी पड़ती, नो फीस उसमें, ठीक है। फिंगरप्रिंट्स और एन एच एस फ़ीस उसमें नो फीस। आपको इसमें ये फ़ायदा होता है कि आपको इसमें एन एच एस फ़ीस की नहीं देनी पड़ती, जस्ट आपको चौबीस चौबीस सौ जो पाउंड है वो देना होता है बस।
ठीक है जी, अब बात करते हैं टेस्ट की। ठीक है, तो टेस्ट बेसिकली क्या है जी, हमारे पास टेस्ट की रिपोर्ट जो है वो दोनों पास होने चाहिए। टेस्ट इसमें ILR के लिए होता है compulsory B one grade five Trinity college London से आप लोग कीजिएगा, वेबसाइट से। वैलिड होता है ये दो साल के लिए, ठीक है। और life in the UK test होता है वैलिड फॉर लाइफ, ठीक है। इसकी इसकी एक्सपायरी डेट नहीं होती। बी वन जो है वो दो साल के लिए होता है valid. Life in the UK test valid होता है फॉर लाइफ। ये दोनों test you have to pass, ठीक है जी। आपको दोनों टेस्ट पास करने हैं तभी आपको जो है ना ILR आप लोग अपना APPLY कर सकते हैं। तो ये थी सारी की सारी आज की वीडियो, डॉक्यूमेंट्स, कॉस्ट और टेस्ट अबाउट ILR. उम्मीद करती हूँ आप लोगों को जो है वो कंफ्यूजन दूर हो गई होगी कि ILR को कैसे APPLY करें, ठीक है। और वीडियो भी समझ आ गई होगी। उम्मीद वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। मुझे दें इजाज़त, मैं आऊँगी इंशाअल्लाह ताला अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपने नेक्स्ट व्लॉग के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा और जी शेयर करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।